हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक कारह की रेसिपी जिसे आप ड्रिंक भी कह सकते हैं कि अभी का जो समय चल रहा है और बहुत ही ज़्यादा जरूरी है हमें कि हमारे बॉड़ी के अंदर एक स्ट्रोंग यूमिनिटी पावर होगा तो हमें करोना से ड़ने की जरूरत नहीं है और हमारे बॉड़ी पे करोना का कोई एफेक्ट नहीं होगा तो सबसे ज़्यादा ज जो आप अच्छा खाएंगे और एक्सरसाइज करेंगे दोनों चीज बहुत ही ज़्यादा जरूरी है क्योंकि अभी का समय जो है कि अच्छा खाके और हम हेल्दी रहके ही आपने बॉड़ी का इम्मुनिटी को बुसब कर सकते हैं तो इसके लिए मैं एक कारा की रेसिपी लाई हूँ जिसमें जितने भी इंग्रेंट्स में यूज की हूँ वो सारा इंग्रेंट्स हमारे बॉड़ी के अंदर हमारा इम्मुनिटी को स्ट्रॉंग करेगा और उसे बुसब भी करेगा तो आप इसे देखी और अपने फैमिली को जरूर इसे पिलाईए और इससे यूटी पावर आपका स्ट्रॉंग होगा और आपके करोना का भी एफेक्ट नहीं होगा और मेरे चैनल पर अगर नए हैं और अभी तक आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और लाइक और सेर भी कर दीजिए तो देखिए ये कारह कैसे बनता है ये कारह को बना के आप रख भी सकते हैं एक दिन के लिए और सुबह में और रात में इसे पीजिए सुबह अगर आप सो के उठते हैं तो इसे warm करके या गरम करके इसे पीजिए पाणी ना पीके ये कारा ही पीजिए और रात में सोने से पहले इसे पीजिए दो बार अगर आप इसे पीते हैं तो आपके बॉड़ी के अंदर स्ट्रॉंग इमिर्टी होगा और आपके बॉड़ी पे करोना का इफेक्ट नहीं होगा तो देखते हैं फ्रेंट्स कैसे ये बनता है इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक चमज जीरा ये देखिए एक चमज जीरा है एक चमज सो फैनल सीड एक छोटा सा टुकडा अद्रक का जिसे मैं कूट के लूँगी और दस से बारा काली मीरी जिसे ब्लैक पेपर भी बोलते हैं पान से छे लॉंग और दालचीनी दो इंच के लगवर दालचीनी लेते हैं ये सबी को पानी में डालके एक लिटर पानी में डालके बोल करेंगे पहले अद्रक को हम कूट लेंगे कूट के और फिर एक लिटर पानी के अंदर इसे डालके पान से साथ मिनट तक बोल करेंगे जब भी पूरी अच्छी तरह से बॉइल हो जाएगा तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और बिल्कुल चाय की तरह दिखने लगेगा यह कलर तो आप देखिए अभी मैं बॉइल करती है इसको बॉइल होना स्टार्ट हो गया है और इसी तरह से मैं इसे पांच मिनट तक और बॉइल करेंगे यह देखिए कलर अपने आप यह चेंज हो जाएगा इसका सारे जितने भी इंग्रेंट्स में डाली हूं इससे सब कलर छोड़ देगा और यह पांच मिनट हो गया और गैस आपका चाय पीने कमन करता है तो भी आप पी सकते हैं क्योंकि यह इतना हेल्दी और इतना स्ट्रॉंग ड्रिंक है कि आप टेस्ट में भी इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट है और मैं यह बिल्कुल ऑप्सनल है मैं इसमें गोर्ड डाल रही हूं अगर आपको गोर्ड पसं टेस्ट करके देखिएगा बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा और बच्चों को भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है तो प्लीज इसे ज़रूर ट्राइ कीजिए